देश में अब तक कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या चालीस हजार के पार पहुंच गई है। वहीं तेरह सौ से ज्यादा लोग कोरोना के चलते अपनी जान गंवा चुके हैं। पहले सरकार ने 14 अप्रैल तक lockdown लगाया था, लेकिन बाद में इसे बढ़ाकर 3 मई कर दिया गया। लेकिन मौजूदा हालातों को देखते हुए lockdown की सीमा बढ़ाकर 17 मई कर दी गई है। अलग-अलग क्षेत्रों में कोरोना के अलग-अलग केस देखे जा रहे हैं। इसी को देखते हुए सरकार ने तीन कैटेगरी तैयार की है। इस कैटेगरी के तहत जिलों को तीन अलग-अलग हिस्सों में बांटा गया है, green zone, orange zone और red zone. सभी जोन में lockdown में दी जाने वाली छूट को अलग-अलग तरीके से दिया जा रहा है। हम बात करते हैं red zone की। red zone के अंदर वो मामले या वो जिले आते हैं जहां पर अब तक कोरोना पॉजिटिव मरीज के केस सामने आए हैं। red zone में क्या-क्या छूट दी गई है और क्या नहीं, वो भी हम आपको बता देते हैं। red zone के अंदर आने वाले सभी जिलों में ट्रेन सेवा, हवाई सेवा और मेट्रो रेल सेवा तीनों ही बंद रहेंगी। स्टेट के अंदर रोड पर चलने वाले वाहनों पर भी प्रतिबंध रहेगा। एजुकेशनल इंस्टीट्यूट पूर्ण रूप से बंद रहेंगे। होटल, सिनेमा हॉल, मॉल्स को खोलने नहीं दिया जाएगा। सभी धार्मिक स्थल और पब्लिक इवेंट पर रोक लगी रहेगी। सैलून और स्पा जैसी चीज़ें खोलने की अनुमति नहीं दी गई है। सुबह सात से शाम सात निकलने में कोई छूट नहीं दी गई है। पैंसठ साल से ज़्यादा उम्र के बुजुर्ग, प्रेग्नेंट महिलाएं और बच्चों को बाहर निकलने की अनुमति नहीं दी जाएगी। नागरिकों की सुविधाओं के लिए मेडिकल क्लिनिक और ओपीडी खुली रहेगी। ऑटो और टैक्सी पर पहले की तरह ही प्रतिबंध लगा रहेगा। फोर व्हीलर में ड्राइवर सहित दो लोगों को बैठने की अनुमति दी जाएगी। टू व्हीलर में दो लोग ही जा सकते हैं। वहीं परिवहन वाहनों पर लगा प्रतिबंध पूर्व की तरह ही जारी रहेगा। इंडस्ट्रियां जो ज़रूरी चीज़ों का उत्पादन करती है, उन्हें सोशल डिस्टेंसिंग के नियमों को ध्यान में रखकर खोलने की अनुमति दी गई है। वहीं urban industries, urban single non essential shop, e commerce website जो ज़रूरी सामान पहुंचाती है, साथ ही एग्रीकल्चर एक्टिविटी से जुड़ी संस्थाएं, बैंक और फाइनेंशियल एक्टिविटी से जुड़ी संस्थाएं, कुरियर और पोस्टल ऑफिस और ज़रूरत संबंधी चीज़ों को खोलने की इजाज़त red zone के तहत दी गई है। वहीं प्राइवेट और गवर्नमेंट नॉन कोर संस्थाओं को 33% छूट दी गई है। गृह मंत्रालय द्वारा जारी की गई एडवाइजरी में lockdown 17 मई तक बढ़ाए जाने के साथ ही ज़रूरी नियम भी लागू किए गए हैं। इन नियमों के तहत दी जाने वाली छूट का पालन नियमों के दायरे में रहकर करना होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.